हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का TOWARDS SUCCESS में। और यहाँ पर हम देखने वाले हैं एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि है आपका प्रमुख बाँध और नदियाँ और उनसे संबंधित राज्य। तो आपने देखा होगा अभी तक जो ग्रुप डी के एग्जाम हुए हैं यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, तो एक क्वेश्चन यहाँ से आने वाले समय में भी आप एक्सपेक्टेड कर सकते हैं, यहाँ से बनने के काफ़ी चांस है क्वेश्चन को। और इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। शाम के समय बहुत सारी पीडीएफ वहाँ को अपडेट कर दी जाती है। जो भी चीज़ें हम यहाँ पर सीखते हैं चैनल पर वो सब आपके साथ में डिस्कशन करने के बाद वहाँ पर आपको पढ़ने के लिए दे दी जाती हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें हमें कोई बेनिफिट नहीं है, बस आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराना ही हमारा मकसद है। तो आप अगर पीडीएफ लेना चाहते हैं तो ज्वाइन करें, अगर पीडीएफ नहीं लेना चाहते तो ना ही ज्वाइन करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आप देखते हैं कौन-कौन से यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं, उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं। उकाई बाँध, उकाई बाँध कहाँ पर है? ये ताप्ती नदी पर है और गुजरात के अंदर है। और इस तरह की वीडियो मैंने पहले भी बना चुका हूँ, तो वो आपको मिल जाएँगी प्लेलिस्ट में। आप जाएँ ग्रुप डी स्पेशल के नाम से, यानी कि जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं वहाँ से वीडियो बनाई जा रही हैं, तो उन्हीं को सबको वहाँ पर ऐड कर दिया जा रहा है ताकि आप एक साथ उनको देख सकें। वो मिलेंगे आपको प्लेलिस्ट में ग्रुप डी स्पेशल के नाम से, ठीक है। और जो हमारे दोस्त साथ में नए आते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, कई बार आप भूल जाते हैं तो इसी वजह से मैं आपको याद दिला रहा हूँ ताकि नई वीडियो आपको मिलती रहे। नेक्स्ट हमारा है दाहरोई बाँध, ये है साबरमती नदी पर गुजरात में। और एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पर आप पूछा जा रहा है कि नदियों के किनारे बसे नगर, ये वीडियो मैंने बना दिया, लेकिन यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट अगर नदियाँ हैं उनसे संबंधित नगर हैं वो भी आपको बताता चलूँगा। तो साबरमती नदी पर है अहमदाबाद बसा हुआ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अहमदाबाद किस नदी के तट पर है? साबरमती नदी के तट पर है। नेक्स्ट है दंतीवाड़ा बाँध, ये है बानस नदी पर और इसका जो राज्य है ये है गुजरात। भाखड़ा नांगल बाँध सभी ने सुना होगा, सतलुज नदी पर है और ये पंजाब व हिमाचल प्रदेश की सीमा पर है। नेक्स्ट है चमेरा बाँध, ये रावी नदी पर है और ये रावी नदी बहती है हिमाचल प्रदेश से, तो यहाँ पर ये बनाया गया है चमेरा बाँध हिमाचल प्रदेश में। उरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक बाँध झेलम नदी पर है जम्मू कश्मीर के अंदर। उरी का नाम आपने सभी सुना होगा, पिछले ए, कुछ दिनों पहले वहाँ पर एक दुर्घटना हुई थी, कुछ लोगों ने हमला कर दिया था आतंकवादी, उसी उरी की बात हो रही है। वहीं पर है हाइड्रो इलेक्ट्रिक बाँध, झेलम नदी पर बना है और ये विवादित भी है थोड़ा सा पाकिस्तान के साथ में, तो आप इसको याद रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। अलमाटी बाँध कृष्णा नदी पर है कर्नाटक में, और अलमाटी से आप याद रख सकते हैं माटी माटी खाते थे कृष्ण जी, और ये कहाँ पर है? कर्नाटक में है। तुंगभद्रा बाँध तुंगभद्रा नदी पर ही है और ये भी कर्नाटक पर ही है, कर्नाटक में ही है, ठीक है। नेक्स्ट है सुपा बाँध जो कि काली नदी पर है और ये कहाँ पर है? कर्नाटक में।
पिची बाँध मनाली नदी पर है और ये केरल में है। इडुक्की परियोजना पेरियार नदी पर है जो कि है केरल में। मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क कीजिएगा इसको, प्रीवियस ईयर में काफ़ी देखने को आपको मिलेगा इडुक्की परियोजना, तो इसको तो आप मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क करेंगे। पेरियार नदी पर यह है और केरल में है। कुंदाला बाँध कुंदाला नदी पर है केरल में। बाण सागर बाँध, बाण सागर बाँध परियोजना भी इसको कहते हैं, तो यह है सोन नदी पर मध्य प्रदेश में। गांधी सागर बाँध चंबल नदी पर है मध्य प्रदेश में, इसे भी आप इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा। जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उनको मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो गांधी सागर बाँध है चंबल नदी पर मध्य प्रदेश के अंदर, और चंबल नदी मध्य प्रदेश और राजस्थान का बॉर्डर भी बनाती है, सीमा बनाती है। तो कई बार पूछा जाता है कि कौन सी नदी जो है राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है, तो राइट आंसर क्या होगा इसका? चंबल नदी। हीराकुंड बाँध आप सभी ने नाम सुना होगा और ये महानदी पर है उड़ीसा के अंदर। इंद्रावती बाँध इंद्रावती नदी पर ही है, ये भी उड़ीसा के अंदर ही है। मेट्यूर बाँध मोस्ट इंपोर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूँ, ये भी प्रीवियस ईयर का आपका क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण है और बार बार क्वेश्चन एग्जाम में किसी न किसी बोर्ड में आता रहता है। मेट्यूर बाँध कावेरी नदी पर है, ये भी तमिलनाडु के अंदर है। गोविंद वल्लभ भाई और रिहंद बाँध जो है ये रिहंद नदी पर ही है, उत्तर प्रदेश में है। कई बार आपको रिहंद बाँध दे देता है तो रिहंद नदी पर, और गोविंद वल्लभ भाई इसका दूसरा नाम है, तो आप इसे भी याद रखेंगे। टिहरी बाँध भागीरथी नदी पर है और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में। टिहरी बाँध भागीरथी नदी पर है। और एक चीज़ और बता देता हूँ, भागीरथी और अलकनंदा दोनों आकर मिलती हैं देवप्रयाग में, और वहाँ से दोनों को संयुक्त रूप से कहा जाता है गंगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कि गंगा कहाँ पर आकर बनती है या गंगोत्री, ओ सॉरी, भागीरथी और अलकनंदा कहाँ पर आकर मिलती हैं, तो देवप्रयाग वो जगह का नाम है जहाँ पर ये दोनों आकर मिलती हैं और वहाँ से गंगा बन जाती हैं। और हरिद्वार आपको पता होगा गंगा के किनारे पर भी बसा प्रमुख नगर है। सरदार सरोवर बाँध नर्मदा नर्मदा नदी पर है और ये गुजरात में है। सरदार सरोवर तो आपको और भी ज़्यादा याद रखना है क्योंकि अभी हाल ही में इसका उद्घाटन हुआ था सरदार सरोवर परियोजना का गुजरात में। नर्मा मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था अपने बर्थडे पर, तो उसको चलते ये चर्चा में आ गया था। और सरदार सरोवर की नींव की अगर बात करें तो रखी थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए। और ये कुछ महत्वपूर्ण ही बाँध थे जो हमने यहाँ पर कवर किए हैं। वैसे तो बहुत सारे बाँध हैं, उनको हमें कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिल सकती है, उन्हीं को हम कवर किया है। तो ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट कोई महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे उस पर वीडियो बनाई जाएगी। अगर आपको कोई लगता है कि वीडियो बनाई जानी चाहिए किसी टॉपिक पर तो आप भी कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर। Thanks for watching.